हेलो फ्रेंड्स, गुड मॉर्निंग। कैसे हैं आप लोग? आशा करती हूँ कि आप लोग बहुत अच्छे होंगे और मैं भी बहुत अच्छी हूँ। और आज है संडे और मैं सोची चलो मैं थोड़ा सा आप लोग से बात कर लेती हूँ। तो आज संडे है, मेरे हस्बैंड लाए हैं चिकन और मछली भी लाए हैं। तो बहुत दिन के बाद हमारे घर में चिकन आई है और मछली भी आई है, तो उसे भी बनाना है और आपको भी दिखाएँगे। तो फ्रेंड्स, मेरे चैनल को सब्सक्राइब कीजिएगा, लाइक कीजिएगा और बताइएगा कि मेरा चिकन कैसी बनी है। तो चलिए, देखिए मेरे हस्बैंड चिकन लाए हैं और मछली भी लाए हैं, तो मैं इसे धो लेती हूँ पहले। और धोने के बाद मैं आ गई हूँ किचन में। तो इसमें पहले मैं डाल देती हूँ धनिया पाउडर, हल्दी पाउडर और सरसों तेल, प्याज, थोड़ा सा मिर्ची पाउडर इसमें डाल के मैं इसे मिला के रख देती हूँ कुछ देर के लिए। और फिर मैं चले जाती हूँ मछली धोने के लिए, क्योंकि वो छोटा वाला मछली है, उसे धोने में टाइम लगेगा, इसीलिए मैं इस चिकन में आ, कुछ मसाले मतलब डाल दी हूँ। और ये डालने से चिकन बहुत अच्छी बनती है और बहुत मतलब अच्छी बनती है, खाने में अच्छी लगती है। वो जो स्वाद आता है चिकन का वो नहीं आती, मटन जैसा स्वाद आती है, इसीलिए मैं इसे मिला के रख देती हूँ। और फिर मैं धो करके फिर मैं आती हूँ बनाने के लिए। तो देखिए फ्रेंड्स, मैं इसे ढक दूँगी मिला के। और देखिए कढ़ाई में मैं डाल देती हूँ तेल और प्याज भी मैं इसमें डाल दूँगी। कढ़ाई जो है कि मेरा गर्म हो चुकी थी तो प्याज डाल देती हूँ और सूखी मिर्ची लाल वाली और तेज़ पत्ता को डाल के मैं थोड़ा सा भूनूँगी। और फिर मैं टमाटर काटी हूँ और कुछ खड़े मसाले हैं और इधर टमाटर को मैं पीस लूँगी। और चिकन मसाला है और ये देखिए लहसुन और अदरक का पेस्ट है और ये सरसों का पेस्ट है जो कि मैं मच्छी में डालूँगी। तो मच्छी वाला देखिए चिकन में मैं एक लहसुन भी डाली हूँ और टमाटर का पेस्ट हम बना लिए हैं। और देखिए इसी तरह मैं भूनेंगे और इसमें जो है अपना जो मसाला है डेली का वही मैं डालूँगी। और थोड़ा थोड़ा धनिया पाउडर, मिर्ची पाउडर यही सब डाल के बना भून लेंगे हम इसे। और मछली वाला जो वीडियो है वो वीडियो मैं दूसरे दिन भेजूँगी, क्योंकि बहुत लंबा वीडियो बन जाएगी, तो इसीलिए नहीं भेजूँगी आज वो वाला वीडियो, दूसरे दिन भेजूँगी। और देखिए मैं इसे भून लेती हूँ और लहसुन और अदरक का पेस्ट भी मैं इसमें डाल दूँगी। और मिर्च मिर्ची पाउडर जो है मैं कम डाली हूँ क्योंकि बच्चे लोग खाएँगे। बच्चे लोग वो छोटा वाला मछली नहीं खाते हैं क्योंकि उन लोगों को कांटा चुभने का डर रहता है, इसलिए मेरे हस्बैंड बच्चे लोग के लिए चिकन लेकर आ गए थे। चिकन बच्चे खा लेते हैं।
तो इसी तरह हम इसे भून लेंगे। और ये जो लहसुन हम डालें ना, ये लहसुन बहुत अच्छी लगती है खाने में, बहुत ही अच्छा स्वाद आता है इसका। तो मेरे पास जो है जीरा का पाउडर ख़त्म हो गया था तो जीरा भून के हम पीस लिए थे सिलबट्टे पे तो उसी को मैं डाल देती हूँ। और देखिए मसाला भून गया है, मैं इसमें चिकन डाल देती हूँ। और इसे चिकन जो है ना अच्छे से भूनना चाहिए। अगर चिकन नहीं भूंजेगी अच्छे से तो चिकन में स्वाद स्वादिष्ट जो है ना नहीं लगती है। तो इसे हम ढक ढक करके भूनेंगे और तेल भी ये छूट, छोड़ देगी। और फिर इसमें बाद में हम डाल देते हैं चिकन मसाला और गरम मसाला। सब डाल के फिर इसे हम भूनते हैं। और देखिए चिकन में कितना तेल जो है कि छोड़ दिए हैं। बहुत अच्छी लगती है देख करके। और इसमें देखिए जो खड़े मसाले थे ना, वो मैं खड़ा नहीं डाली हूँ। उसे हम थोड़ा सा गर्म करके और पीस लिए हैं तो उसे मैं डाल देती हूँ। इससे स्वाद जो है और अच्छी लगती है चिकन का, बहुत मतलब अच्छी लगती है। और देखिए चिकन कितनी अच्छी लग रही है, देखने से ही बहुत अच्छी लग रही है। और देखिए चिकन मेरी भून के रेडी है। अब इसमें पानी डालेंगे, पानी वो भी डालेंगे थोड़ी सी, क्योंकि चिकन जो है ना मेरी बन के रेडी है बस ग्रेवी के लिए। हम थोड़ा सा ही पानी डालेंगे और साथ में धनिया पत्ती वगैरह डाल के इसे थोड़ी देर के लिए बस पानी को गर्म करना है। उबाल, एक उबाल आने के बाद हम इसे उतार देंगे। अभी धनिया पत्ती सब डाल के मैं इसे जो है कि ढक देती हूँ। और देखिए इतनी अच्छी चिकन बनी थी, बच्चे लोग को बहुत पसंद हुआ। बच्चे लोग को तो इस चिकन बहुत पसंद है। ऐसे भी मेरे घर तीनों को पसंद है चिकन, ये लोग खाते हैं। मच्छी वाले नहीं खाएँगे लेकिन चिकन खा लेते हैं। तो देखिए मैं अपने परिवार में जितना ये रस चाहिए उतना मैं इसमें पानी डाल देती हूँ, धनिया पत्ती डाल देती हूँ और फिर ढक दूँगी। चिकन बन के रेडी है, ज़्यादा टाइम बिल्कुल भी नहीं लगती और अच्छी बनती है। तो बच्चे लोग को दे देंगे खाने के लिए, क्योंकि लेट भी ज़्यादा हो गई थी, हस्बैंड भी ड्यूटी जाएँगे। तो चलिए आप लोग भी आके खा लीजिए चिकन चावल। तो हम खाना बना लिए और बच्चे लोग भी खा पी लिए हैं। फिर जो है कि मैं चली गई थी कुछ देर आराम करने के लिए, क्योंकि सुबह भी जल्दी जग जाती हूँ। तो फ्रेंड्स मैं एक बात कहना चाहती हूँ, क्या मेरा वीडियो अच्छा नहीं बनता है? मेरे वीडियो मतलब जो भी देखते हैं ना तो क्या करते हैं ना, अनसब्सक्राइब कर देते हैं, फिर सब्सक्राइब कर देते हैं। मुझे तो उतना आता नहीं है जो कि मैं देखूँ कि कौन अनसब्सक्राइब कर रहे हैं, कौन सब्सक्राइब कर रहे हैं। मुझे ये पता नहीं है और मुझे देखने के लिए भी नहीं आता है। तो मैं तो छोड़ देती हूँ और जितने लोग को भी मैं सब्सक्राइब की हूँ तो उतने लोग का क्या है ना कि वीडियो मैं कभी कभार मैं देख देख लेती हूँ। मैं तो वो बोलती हूँ, हमेशा बोलती हूँ और टाइम मिलता है तो मैं देख लेती हूँ। नहीं तो मेरे हस्बैंड हैं, वो भी देख लेते हैं, मेरा बेटा भी है, वो भी कभी कभी वीडियो मतलब देख लेते हैं। तो अभी जो है मेरे बच्चे का पेपर है, आठ आठ तारीख से पेपर है बच्चे लोग का और अभी जो है ओरल चल रहा है, दोनों बच्चों का ओरल पेपर चल रहा है ऑनलाइन और ऑनलाइन ही फाइनल पेपर होने वाला है। तो वीडियो जो है मैं सोचती हूँ कि छोटा छोटा ही वीडियो मैं डालूँ जिससे कि डाटा बचे रहे, इसीलिए मैं छोटा छोटा ही वीडियो डालती हूँ। तो फ्रेंड्स प्लीज़ आप लोग ऐसा मत कीजिए मुझे भी आगे बढ़ाइए और मैं भी आप लोग का वीडियो ज़रूर देखे हूँ, देखूँगी। और अभी जो है फाइनल पेपर हो जाने के बाद से मैं जो है ना ज़्यादा वीडियो भी बनाऊँगी और वीडियो भी मैं सबका देखूँगी। और ये भी बात हो जाती है ना कि मैं कितने लोग का वीडियो देखूँ, जितना लोग भी सब्सक्राइब करते हैं, बिना उसका चैनल पे आप नहीं जाइएगा, नहीं सब्सक्राइब कीजिएगा तो वो भी नहीं करेंगे। आप वीडियो देखिएगा उनका तभी वो वीडियो आपका देखते हैं, ऐसे नहीं देखते हैं। तो क्या है ना कि हम काम भी तो करते हैं तीन तीन बच्चे हैं, हस्बैंड हैं, सभी को देखना पड़ता है और बच्चे लोग पढ़ते भी हैं। तो कितना जन का मैं उतना वीडियो तो मैं नहीं देख पाती हाँ। कभी कभी मैं उनके वीडियो पर मैं चली जाती हूँ। तो फ्रेंड्स, अब मिलेंगे हम अगले वीडियो में और क्योंकि वीडियो ज़्यादा लंबी हो जाएगी ना, इसीलिए मैं वीडियो ज़्यादा बड़ा नहीं बनाऊँगी, छोटा सा ही वीडियो बनाऊँगी। तो मुझे इजाज़त दीजिए और मैं मिलती हूँ नेक्स्ट वीडियो में, तब तब तक के लिए बाय बाय।